आज एक बहुत ही बड़ा मुकाबला है स्पेन वर्सेस जर्मनी, और जर्मनी के लिए ये do or die game है। अगर यहाँ जर्मनी हार जाती है तो फिर से उनके सर पे खतरा मंडराएगा to get knocked out of two consecutive World Cups in the group stage. But before we begin, this video is brought to you by Trago. Trago एक ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिसमें आप सिंपल येस और नो में आंसर देके पैसे कमा सकते हैं। Trago पे आप जितना ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे उतना ज़्यादा आपको प्रॉफिट होने का चांस है। आप अपनी अर्निंग्स जो है वो यूपीआई के थ्रू विड्रॉ कर सकते हैं। इसमें आपको क्रिकेट, पॉलिटिक्स, बॉलीवुड, क्रिप्टो और बहुत सारे अलग अलग टॉपिक्स होते हैं और बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं जिनको आप डिस्कस कर सकते हैं और सिंपल येस और नो में ओपिनियन दे सकते हैं। जैसे आज का मैच है तो उसमें एक सिंपल सवाल है कि क्या स्पेन जर्मनी के अगेंस्ट जीत सकती है, तो इसकी आपकी जो भी राय हो येस और नो में आप इसमें जवाब देके इस पर ट्रेड करके आप पैसे कमाने का मौका पा सकते हैं। और इसी की तरह अगर हम क्रिकेट की बात करें तो क्या इंडिया न्यूजीलैंड के अगेंस्ट दूसरा ओडीआई जीत सकती है, तो ये दो इवेंट हैं जो आपको स्पोर्ट्स से रिलेटेड मिलेंगे। आप अपने पहले डिपॉजिट पे 20% कैशबैक भी पा सकते हैं। तो लिंक जो है Trago का आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। So head down there and download the Trago app now. तो जैसा मैंने कहा, जर्मनी के लिए सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है और जैसा हमने डिस्कस किया था पहले कि जापान से जो जर्मनी हार गई थी, काफ़ी उन्होंने अपने लिए मुश्किलात पैदा कर लिए हैं। तो एक बार अगर अपन ग्रुप पे नज़र डाल लें कि ग्रुप पे एक्चुअली चल क्या रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पेन फर्स्ट पोजीशन पे है। यहाँ पे उन्होंने कोस्टारिका को सेवन ने हराया था। जापान वो टू वन की विक्ट्री के साथ सेकंड पोजीशन पे तीन पॉइंट के साथ, और जर्मनी थर्ड पे है, कोस्टारिका फोर्थ पे है जीरो जीरो पॉइंट्स पे। तो यहाँ पे अगर जर्मनी हार जाती है और जापान कोस्टारिका से जीत जाती है अपना गेम, तो यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाएगा, स्पेन और जापान के छः छः पॉइंट हो जाएंगे और जर्मनी टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी। और बहुत ही ज़्यादा ये एक शॉकिंग चीज़ होगी कि वो टीम जो 1938 से हर साल नॉकआउट्स में खेली है, हम उस टीम की बात कर रहे हैं जिसने 2002 और 2014 में वर्ल्ड कप का फाइनल खेला और 6 और 10 में सेमीफाइनल खेला है। तो चार वर्ल्ड कप 2018 से पहले जो थे उसमें जर्मनी की प्रेजेंस आपको दिखती ही थी सेमीफाइनल और फाइनल में। और उसके बाद अगर दो वर्ल्ड कप्स में वो लगातार नॉकआउट हो जाए ग्रुप स्टेज से, तो ये एक बहुत अजीब सी बात हो जाएगी। वर्ल्ड कप रॉयल्टी है जर्मनी, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन क्या आज जर्मनी स्पेन को हरा सकती है? जिस तरीके से देखिए उन्होंने खेला अगेंस्ट जापान, ऑब्वियसली यहाँ पर बहुत लोग डिसअपॉइंट हैं और बहुत सारी हमने बातें करी थी कि कैसे एक फुल बैक्स में जो पेस की कमी है उसकी वजह से जापान ने उनको खोल दिया और जापान उस वजह से गेम में वापस आई। बट मुझे एक चीज़ ये लगती है इसमें कि फर्स्ट हाफ जो था जर्मनी का अगेंस्ट जापान वो उतना ख़राब नहीं था। एक कैजुअल अप्रोच थी जर्मनी की जिसमें उन्होंने अपने चांसेस नहीं लिए थे, वरना वहाँ पे एक अच्छा मौका था कि वहाँ पे आप दो तीन गोल स्कोर करके मैच को ऑलरेडी कंफर्टेबल थोड़ा सा बना सकते थे। लेकिन हाँ, ये एक स्पेन टीम है जो पोजेशन बहुत ज़्यादा कंट्रोल करना पसंद करती है। ये एक ऐसी टीम है जो बहुत अच्छे और क्वालिटी प्लेयर से भरी हुई है जो आसानी से पोजेशन गिव अप नहीं करते हैं। अगर जर्मनी स्पेन को प्रेस भी करती है तो स्पेन में वो क्वालिटी है कि जल्दी से बॉल को मूव करना, हाफ टर्न्स पे पोजेशन का स्टेट चेंज कर देना और वो प्रेस ब्रेक कर देना एक दो पासिस के साथ ही, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा स्पेन की टीम को आज टक्कर देना इस जर्मनी की तरफ से। अब जर्मनी में क्या इश्यूज हैं आगे, अब साने की जो इंक्लूजन है वो 50-50 है। अगर आज लीरॉय साने खेलते हैं तो डेफिनेटली वो टीम में आ जाते हैं। पिछले मैच में मुसियाला लेफ्ट में खेले थे, मुलर सेंट्रल खेले थे और गनाबरी राइट में थे with Havertz playing the striker. अगर आज लीरॉय साने फिट हो जाते हैं तो मैं लीरॉय साने को लेफ्ट में देखना चाहता हूँ, गनाबरी को राइट में। I would like to see Musiala playing centrally और Thomas Muller that striker up top, क्योंकि काय हैवर्ट्स की बिल्कुल भी अच्छी फॉर्म नहीं चल रही है और थॉमस मुलर हम सबको पता है कि वर्ल्ड कप्स में उनका कैसा रिकॉर्ड रहा है और यहाँ पर 10 वर्ल्ड कप गोल्स हैं थॉमस मुलर के नाम। और एक और यहाँ पर एक चीज़ है कि जितना स्पेन अच्छे थी फर्स्ट गेम में उतनी अच्छी शायद जर्मनी के अगेंस्ट नहीं होगी, और जितनी खराब जर्मनी सेकेंड हाफ में जापान के अगेंस्ट थी उतना खराब वो स्पेन के अगेंस्ट नहीं होगी। तो हांसी फ्लिक इन सब चीज़ों पे थोड़ा सा माइंडफुल होंगे और हमको पता है कि when the backs are against the wall Germany तभी जो है अपनी मेंटालिटी निकालती है ऊपर और तभी जो है वो अगेंस्ट the odds वाली चीज़ें करते हैं और एक एलीट हमको नेवर गिव अप, वो रूथलेसनेस है, वो जो जर्मन इंस्टिंक्ट है वो हमको दिखता है। देखिए मुश्किल बहुत होने वाला है जर्मनी के लिए, बट मुझे लगता है इम्पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर अगर आप अपना शेप रखेंगे और ईजीली आप चीप पोजेशन गिव अवे नहीं करेंगे, थोड़ा आप काम रहेंगे, आप चांसेस क्रिएट कर लेते हैं, फाइनल थर्ड में आपको क्वालिटी रखनी है। I still think it's 70-30 in favour of Spain. जहाँ तक हम प्रिडिक्शन पे मैं आऊँगा अभी एंड में तो प्रिडिक्शन की हम बात करेंगे, बट I still think कि Germany can do it. Germany को करना ही पड़ेगा, वरना it is very hard to believe कि जर्मनी जैसी टीम लगातार दो वर्ल्ड कप में बाहर हो जाएगी। और प्रॉब्लम यह है जर्मनी के लिए कि वो बिल्कुल भी हारना अफोर्ड नहीं कर सकती, क्योंकि जिस मिनट जापान ने कोस्टारिका को हरा दिया उसी सेकंड जर्मनी अगर स्पेन से हार जाती है तो they will be out of the tournament. फिर, फिर स्पेन के लिए जापान के अगेंस्ट जीतना ज़रूरी हो जाएगा और वहाँ पे फिर एक जो है इंटरेस्टिंग सिचुएशन बन जाएगी। तो ये जो, तो ये जो वर्ल्ड कप है और ये जो ग्रुप है बहुत ज़्यादा सरप्राइजेस से भरा हुआ है और बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, एकदम खुल गया है टूर्नामेंट, कोई भी टीम पहुँच सकती है, सारी टीम्स का रियलिस्टिक चांस है नेक्स्ट राउंड में पहुँचने का। तो अगर मैं प्रिडिक्शन की बात करूँ तो I will go for a one nil sweat blood and tears victory for Germany. उनको सब कुछ फील्ड पे छोड़ना पड़ेगा आज, तभी जाके कुछ होगा, because हमको पता है कितने सारे फ्लॉज हैं इस जर्मन टीम में। Lack of pace in full backs है, एक लैक ऑफ इंस्टिंक्टिव फिनिशर है, एक इंस्टिंक्टिव स्ट्राइकर की कमी है ऊपर। लेकिन उन सब चीज़ों से आज आपको पार पानी पड़ेगी। हांसी फ्लिक एक अच्छे कोच हैं, उनको पता है कि वो क्या करवाना चाहते हैं इस टीम से। लेकिन एक जो चीज़ इसमें आपको दिक्कत दे रही होगी कि जर्मनी की टीम ना बहुत ज़्यादा यूनाइटेड नहीं लग रही है। जैसे डेनमार्क का आप स्क्वाड देखें, इवन फ्रांस का आप स्क्वाड देखिए, ब्राज़ील का आप देखिए, कल अर्जेंटीना का आप देख लीजिए मैच जीतने के बाद, तो जर्मनी में वो यूनिटी नहीं आ रही है। तो कुछ ड्रेसिंग रूम प्रॉब्लम्स मुझे लग रही हैं जो बिहाइंड the scenes है, because उसके बाद आप देखिए श्लॉटरबैक को ओपनली क्रिटिसाइज़ कर दिया हांसी फ्लिक ने पोस्ट मैच में कि उनकी गलती थी और ये थी। तो इस तरीके की जब चीज़ें होती हैं ना तो बिहाइंड द सीन्स आपको कुछ चीज़ें सही लगती नहीं है और फिर वो ऑन फील्ड ट्रांसलेट हो जाती है। तो देखते हैं क्या होता है, आज का मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा आप मुझे बताएं आपकी प्रेडिक्शन क्या है। अगर आपका कुछ ओपिनियन है इस मैच में तो आप Trago पे ट्रेड करके पैसे कमाने का मौका पा सकते हैं। And same with the second ODI for India and New Zealand. तो मिलते हैं आज फिर शाम को एनालिसिस और डिस्कशन स्ट्रीम के साथ, और रिएक्शन स्ट्रीम जो चलेगी जब मैच चलेगा तो उसके साथ साथ हम भी रहेंगे। तो मिलते हैं फिर शाम को। Till then take care, bye bye and peace.